दिल बहुत परेशान है, ये आखिर हम कहाँ आ गए हैं। मुझे तो समझ नहीं आता है कि कौन सा देश, कौन सा समाज है जहां इंसानी जान की कोई अहमियत ही नहीं। आज चर्चा करेंगे इस्लामिक कट्टरपंथियों के 1400 साल पुराने इतिहास के बारे में, जहां से जन्म होता है भारत के पहले आतंकवादी का। आपको बता दूं कि इस चर्चा की संपूर्ण जानकारी का योगदान सीनियर पत्रकार प्रखर श्रीवास्तव जी को जाता है। मजहब के नाम पर बेगुनाहों की हत्या करने का इस्लामिक कट्टरपंथियों का 1400 साल पुराना इतिहास है। आज से करीब 100 साल पहले इसी तरह से इस्लाम की निंदा का हवाला देकर सिलसिलेवार तरीके से संतों, पत्रकारों और हिंदू सामाजिक कार्यकर्ताओं की हत्या कर दी गई थी। भारत के सबसे बड़े संत कहे जाने वाले स्वामी श्रद्धानंद सरस्वती, जिनकी भारत के पहले आतंकवादी अब्दुल रशीद ने हत्या कर दी थी। स्वामी जी 1920 के दौर में हिंदुओं के सबसे बड़े धार्मिक गुरु थे। वह आर्य समाज के प्रमुख होने के साथ-साथ महान स्वतंत्रता सेनानी भी थे। कुछ इतिहासकारों का दावा है कि स्वामी श्रद्धानंद सरस्वती ने ही मोहनदास करमचंद गांधी के लिए सबसे पहले महात्मा शब्द का इस्तेमाल किया था। गांधी के कहने पर स्वामी असहयोग आंदोलन में भी हिस्सा ले रहे थे, लेकिन जब असहयोग आंदोलन के साथ-साथ खिलाफत आंदोलन की नाकाम होने लगा तो केरल के मालाबार इलाके में मुसलमानों ने हिंदुओं का कत्लेआम शुरू कर दिया। इसे मोपला नरसंहार के नाम से जाना जाता है। स्वामी जी मोपला नरसंहार से अंदर तक हिल गए। मोपला में हजारों हिंदुओं का जबरदस्ती धर्म परिवर्तन करवाकर मुसलमान बनवा दिया गया था। ऐसी कई घटनाओं से व्यथित होकर स्वामी श्रद्धानंद ने अपने आर्य समाज के जरिए शुद्धि आंदोलन की शुरुआत की थी। उन्होंने 11 जनवरी 1923 को भारतीय शुद्धि सभा की स्थापना की। अपने इस आंदोलन के जरिए स्वामी जी ने धर्म परिवर्तन हिंदुओं को वापस हिंदू धर्म में शामिल करना शुरू कर दिया, जिन्हें मुस्लिम बना दिया गया था। शुद्धि आंदोलन की कामयाबी से कट्टरपंथी मुसलमानों की बुनियाद हिल गई। स्वामी जी ने 18,000 मुस्लिमों की हिंदू धर्म में वापसी करवाई और यह सब कानून के मुताबिक हुआ। लेकिन वह मनहूस दिन भी आ गया जिस दिन इस महान संत की निर्मम हत्या कर दी गई। 23 दिसंबर 1926 की बात है। दिल्ली के चांदनी चौक इलाके में दोपहर के वक्त स्वामी श्रद्धानंद अपने घर में आराम कर रहे थे। उस समय वह बेहद बीमार थे। तभी अब्दुल रशीद नाम का एक युवक पहुंचा।
उसने स्वामी जी से मिलने का समय मांगा और कहा कि वह धार्मिक मामलों पर उनसे चर्चा करना चाहते हैं। उस पर भरोसा करके स्वामी जी ने उसे वक्त दे दिया, लेकिन अब्दुल रशीद ने भरोसा तोड़ने में जरा भी देर नहीं की। उसने स्वामी जी पर हमला करके उनकी जान ले ली। स्वामी जी की हत्या के दो दिन बाद गांधी जी ने कट्टरपंथी हत्यारे अब्दुल रशीद को अपना भाई बता दिया। गांधी ने 25 दिसंबर 1926 को गुवाहाटी में कांग्रेस के अधिवेशन में कहा कि मैं अब्दुल रशीद को अपना भाई मानता हूं। मैं यहां तक कि उसे स्वामी श्रद्धानंद जी की हत्या का दोषी भी नहीं मानता। वास्तव में दोषी वे लोग हैं जिन्होंने एक दूसरे के खिलाफ घृणा की भावना पैदा की। अब जरा सोचिए, जिन स्वामी श्रद्धानंद ने मोहनदास करमचंद गांधी को महात्मा गांधी का नाम दिया, उस असली संत महात्मा की मौत पर गांधी जी ने इतना बेतुका बयान दिया था। भारत के पहले आतंकवादी अब्दुल रशीद को जब स्वामी श्रद्धानंद की हत्या के आरोप में फांसी सुना दी गई तो कांग्रेस के नेता आसिफ अली ने उसे फांसी की सजा से बचाने के लिए पैरवी की। स्वामी के हत्यारे अब्दुल रशीद को जब 1927 में फांसी दी गई तो उसके जनाजे में हजारों की संख्या में भीड़ उमड़ी। यहां तक कि पूरे भारत की कई मस्जिदों में उसके लिए विशेष दुआएं भी मांगी गई। 30 नवंबर 1927 के टाइम्स ऑफ इंडिया के अंक में छपी एक खबर के मुताबिक स्वामी के हत्यारे अब्दुल रशीद को जन्नत में स्थान दिलाने के लिए देवबंद के प्रसिद्ध मदरसे दारुल उलूम में छात्रों और आलिम ने कुरान की आयतों का 5 बार पाठ भी किया। दरअसल उदयपुर में कन्हैया लाल के साथ जो हुआ वह कोई नई बात नहीं है। हमारे देश में भी सदियों से यह सब होता रहा है। ना जाने कितने कन्हैया लाल इतिहास की किताबों से मिटा दिए गए हैं। इस्लामिक कानून और फलों के नाम पर हिंदुस्तान में हजारों जानें ले गई, लेकिन उससे भी ज्यादा अफसोस की बात यह है कि हमारे समाज ने कट्टरपंथियों के खिलाफ कभी एकजुटता नहीं दिखाई, बल्कि उल्टा हमारे कथित सेकुलर नेताओं ने हमेशा से इन कट्टरपंथियों का साथ दिया है। आज के संदर्भ में हमें ये इतिहास जानना इसलिए जरूरी होता है क्योंकि आज भी हालात बदले नहीं हैं। पूरे संसार को दारुल इस्लाम बनाने का ख्वाब देखने वाले कट्टरपंथी दूसरों की धार्मिक भावनाओं को ठेस पहुंचा रहे हैं और बस बात जब अपने धर्म पर आती है तो मरने मारने पर उतारू हो जाते हैं।
कुछ ऐसा ही हुआ था 1923 में लाहौर में कुछ मुसलमानों ने दो पुस्तकें प्रकाशित की। एक का नाम था कृष्ण तेरी गीता जलानी पड़ी। इसमें भगवान श्री कृष्ण के चरित्र पर कई सवाल उठाए गए थे। इस किताब में श्री कृष्ण पर ऐसी ऐसी टिप्पणियां की गई थी कि जिन्हें लिखना या बोलना भी मुनासिब नहीं है। वहीं दूसरी किताब का नाम था बीसवीं सदी का महर्षि, जिसे अल्फरा के संपादक अली का सिम ले आया था। इस किताब में आर्य समाज के संस्थापक स्वामी दयानंद परिभाषा में निजी टिप्पणियां की गई थी। इन्हें मुफ्त में मस्जिदों और बाजारों में बांटा गया था, जिससे लोगों का हिंदू धर्म और आर्य समाज से भरोसा उठ जाए।
Roll.
कट्टरपंथी मुसलमानों को उन्हीं की जुबान में जवाब देने के लिए महाशय राजपाल एक पुस्तक का प्रकाशन किया, जिसका नाम था रंगीला रसूल, जिसे लिखा था एक आर्य समाजी में। यह किताब क्षत्रिय मुस्लिम समाज की तीखी प्रतिक्रिया को सामने लाने के लिए ली गई थी। हैरत की बात है कि इनमें से कुछ लोग जब भगवान श्री कृष्ण का अपमान करने वाली किताब बांट रहे थे तब सारे के सारे चुप थे, लेकिन अब सब एक होकर महाशय राजपाल के पीछे पड़ गए तो समझ में आती है। लेकिन सबसे हैरान कर देने वाली प्रतिक्रिया थी महात्मा गांधी की। हिंदुओं पर चुप रहने वाले गांधी जी ने नई किताब के आते ही लेखों की झड़ी लगा दी। उन्होंने समाज और राज्यपाल के खिलाफ लंबे लंबे लेख लिखे। अब आपको समझ आ गया होगा कि भारत में कट्टरता का ये बीज बोया जो आज भी बड़े आराम से पल रहा है। अब ये हमें सोचना है कि हम अपने आने वाली पीढ़ी को यही इतिहास सुनाना चाहते हैं या फिर कुछ और।